हेलो दोस्तों नमस्कार, ओमी टेक्निकल यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त eps 95 pensioners भाई बंधु आप सबका हमारे नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज है 31 जुलाई और हो सकता है कि ये जो मैं वीडियो आज जुलाई 31 को शूट कर रहा हूँ ये आपको हो सकता है कि 31 तारीख को ही देखने को मिल जाए या हो सकता है कि आपको 1 अगस्त को ये वीडियो देखने को मिले। मैं आपको बता दूं कि जो 1 अगस्त से eps 95 pensioners के उच्च pension के लिए NAC के टीम के द्वारा संघर्ष किया जा रहा था और 1 अगस्त से ही eps 95 pensioners के उच्च pension के लिए आंदोलन, धरना प्रदर्शन, इस प्रकार के जो क्रमिक अनशन हैं ये चालू हो जाएंगे। और फाइनली एक हफ्ते बाद यानी कि 8/8/2022 को दिल्ली में बड़ा आंदोलन देखने को मिलेगा, जिसमें तकरीबन 10 लाख eps 95 pensioners के आने की उम्मीद जताई जा रही है। जो eps 95 pensioners हैं उनकी संख्या का आंकड़ा जो लगाया जा रहा है तकरीबन रामलीला मैदान कहीं छोटा न पड़ जाए, 10 लाख eps 95 pensioners इकट्ठे होने की संभावना जताई जा रही है। 10 लाख से ज़्यादा भी हो सकते हैं, 10 लाख से कम होने के चांसेस बहुत कम है। इसलिए इनकी सारी की सारी जिम्मेदारी, सारी की सारी खान पान की व्यवस्था और इनको किस प्रकार से रहना है, किस प्रकार से रखना है, एक दिवसीय आंदोलन है जो 8 तारीख को आंदोलन होगा। लेकिन फिलहाल जो दबाव बनाने वाला आंदोलन होगा वो 1 तारीख से ही शुरुआत हो जाएगी इसकी। जैसे कि eps 95 pension के उच्च pension में जितने भी वरिष्ठ अधिकारी लोग हैं उनकी pension में वृद्धि कर सकते हैं, उनके घरों का घेराव करेंगे, उन सड़कों पर जो तो धरना प्रदर्शन करेंगे, आंदोलन करने की तैयारी है। क्रमिक अनशन जारी रहेगा और आमरण अनशन तक भी इसमें किया जाएगा। जो मुख्य रूप से ये जो खबरें सामने निकल के आ रही हैं जो NAC के टीम के द्वारा बताया जा चुका है। अब NAC की टीम अपने कार्यक्रम को कल के डेट से शुरू कर देगी, तो कोशिश मेरी यही रहेगी कि कल के डेट पल पल की जो अपडेट है उन अपडेटों के साथ में मैं eps 95 pensioners यानी कि आपको उन अपडेटों के साथ में रूबरू कराऊं। अब मैं आपको बता दूं कि सरकार पे अच्छा खासा दबाव NAC की टीम के द्वारा बनाया जा चुका है, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट में भी अभी eps 95 pension के pension में सुनवाई को लेकर डेटें आ चुकी हैं। ये भी एक अच्छा अपडेट है। दूसरे नंबर पे अभी CBT की बैठक हुई थी, जहां पे CBT की बैठक में eps 95 pension के लिए भी अच्छी अपडेट सामने निकल के आई है। वहां भी उनका जिक्र हुआ, उनके मुद्दे को उठाया गया है। 5 राहत भी मिली है eps 95 pension को CBT की बैठक में। ये भी अच्छा अपडेट निकला, यानी कि दो जानकारी और दोनों बढ़िया। इसके आगे मैं आपको बता दूं कि EPFO अपना जो eps 95 pension है उनके pension का आंकड़ा जारी करने को तैयार है। तीसरा, EPFO ने भी eps 95 pensioners के लिए बहुत सारे छूट जो मिले हैं उनको दिया गया है। साथ साथ में pension वृद्धि से संबंधित मामले को में वृद्धि करने को तैयार है, ये भी आंकड़ा मिला। यानी कि 4 जानकारी होगी आप लोगों को, तो मैं बता दूं।
अब ये भारत सरकार भी EPS 90 जैसे केंद्र, श्रम दोनों जगह से EPS 95 pension की pension में वृद्धि को लेके मामला जारी है। माननीय लोकसभा में EPS 95 pension के pension मुद्दा को कई बार उठाया जा चुका है। तो ये 7-8 मतलब ये सब अनुकूल है, EPS 95 pension के पक्ष में आ रहा है। ये खुशखबरी है, जो महत्वपूर्ण बात है, ये खुशखबरी है। तो 1 तारीख कल के डेट से EPS 95 pension से संबंधित छोटी बड़ी किसी भी प्रकार की कोई भी अपडेट होगी उसकी सबसे पहले सबसे सटीक जानकारी आपको हमारे YouTube channel के माध्यम से दी जाएगी। बाकी दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। कोशिश हमारी रहेगी कि मैं आज ही वीडियो को अपलोड कर दूं 31 को ही, या हो सकता है कि कल तक आपको ये जानकारी देखने को मिले। बाकी दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल की घंटी को भी ज़रूर प्रेस कर लें। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।